नमस्कार दोस्तों आप सबी का सौटत है हमारे इस YouTube चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही खास जानकरी देने वाले हैं दोस्तों हर व्यक्ति अपने जीवन में कामया भी पाना चाहता है मांट सम्मान पाना चाहता है धन दौलत एकत्रित करके अपने परिवार को शुक, समर्दी, पुशिया और एस्वरे परदान करना चाहता है लेकिन दोस्तों अधितर लोग बहुत मेहनत करते हैं बहुत मेहनत करने के बाद भी ये सब्क्राप्त नहीं कर पाते हैं इसलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक छोटा सा ऐसा उपाय बताएंगे जिसे अगर आपने कर लिया तो ये सबी चीजे धन, सम्मान, सुक्सम्रदी, प्रतिष्ठा, आदी सब कुछ सहज रूप सही आपको मिल जाएगा सुर्य देव को जल चड़ाने वाले लोटे में डाल देए एक छोटी सी चीज मिलेगा धन, मान सम्मान, नौकरी, व्यापार में उन्नती, पित्र का सहयोग और रोगों से भी मुक्ति जिया दोस्तों किवल ये एक छोटी सी चीज अगर आपने लोटे में डाल करके और सुर्य देव को जल चड़ा दिया, तो समझ लीजिए कि ये सभी चीजे आपकी जोली में खुदिया करके जाएगे आपको फिर जीवन में कभी भी किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों बैसे तो सुर्य देव को प्रते दिन ही जल चड़ाना चाहिए लेकिन अगर आप प्रते दिन सुर्य देव को चोल लोटे से जल नहीं चड़ा सकते हैं तो आप रभीवार रभीवार के दिन ही आप लोटें से सुर्य देव को जल चड़ाया करें दोस्तो सुर्यदेव की दो संताने हैं एक यमराज और एक शनीदेव ऐसा कहा जाता है कि जिन किसी व्यक्ति के उपर भी सुर्यदेव की करपा हो जाती है उन सभी को धन्मान संबाल के साथ साथ इन दोनों का भी आशिरवाद मिल जाता है क्योंकि उनके पिता का आशिरवाद होने की बज़ा से यम से कोई भी खत्रा नहीं होता है और सनी देव की साड़े-साती ये ढहिया का आपके उपर कोई असर नहीं होता है दोस्तों जीवन में हर किसी व्यक्ति को सर्फ दो ही चीजों का खत्रा होता है या तो बें विनास की तरफ जाएगा या फिर मिर्ति उसका पीछा करेंगी दोस्तों अगर आपने सुर्देव को जल दिया तो आपको यम देवतार से भी कोई खत्रा नहीं और साथ इसाथ सनी देव का भी आपको पूर्ण जहियों को मिलता है इसलिए दोस्तों आपको हमारे दुवारा बताएं कि छोटी सी चीज लूटे में डाल कर कि सुरदेव को जल अवश्य देना चाहिए हम आपको उस चीज के बारे में बताएं या उस उपाई के बारे में बताएं उससे पहले दोस्तों कमेंट बोक्स में एक बार जय बजरंग बली अवश्य लिखें दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे जरूरी होता है क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई भी उपाई विदी विदान से करते हैं तभी आपको उसका पूर्ण फल मिलता है अगर बिना विदी के कोई भी किया गया उपाई आपको कभी भी फल नहीं देता है और कभी-कभी अगर विदी खराब हो जाए तो आपको उसका उल्टा प्रवाबी देखने को मिल सकता है। इसलिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में जय बजरेपली लिखें और वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि सभी लोगों का बला हो सकते। रिगवेद के अनुसार सूर्यदेव में पापों से मुक्ती, दिलाने, रोगों का नाश करने, आयू और सुक में वर्दी करने, वह गरीबी दूर करने की अपार सकती है। इसलिए जो भी जातक नित्य सूर्यदेव को जल चड़ाता है या रविवार के दिन सूर्यदेव को जल चड़ाता है, उसको यह सभी सहजी मिल जाता है, उसे कभी भी गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता है। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आप एक तांबे का ही लोटा ले। जिया दोस्तों, सूर्यदेव को हमेशा तांबे के लोटे से ही जल चड़ाना चाहिए। एक तांबे का लोटा ले करके उसमें जल भरने, जल भरने के बाद उसमें थोड़ा सा गंगा जल भी डाले। इस चीज़, दो कुष्प जो की लाल रंके हो, आप उन्हें इस जल में अवशे डाल दे। ये सभी शामगरी लोटे में डाल देने के बाद, आप सूर्यदेव को, ओ, सूर्या आयनम, इस मंतर का जाब करते हुए, सूर्यदेव को अर्ग दे। दोस्तो जब तक इस मंतर का जाब करते रहें, जब तक की पूरी जल आप उनको अर्ग न दे दे। दोस्तो एक पतली धारा बांद करके, धीरे धीरे सूर्यदेव को जल का अर्ग दे। दोस्तो अगर किसी कारण से आकास में बादर चाय हुए है, या फिर आप उस जल देने में देरी हो गई है, तो भी आप सूर्यदेव को पूरो दुशा की और मुक करके ही जल दे। सूर्यदेव को जल देने के लिए लोटे को अपने सिर से उपर की ओर कर ले, उसके बाद जल अग्वित करें, और जो धारा लोटे में से गिरेगी, उसमें से होते हुए सूर्यदेव के दर्शन करें, जब सारा जल जमीन पर गिर जाएगा, उसमें से थोड़ा सा भाग आपको पूरा फल प्राफ होता है तो दोस्तों आज की वीडियो में के वर इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्धे में जासे धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जैब जरन बले